आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि आखिर two by two Rubik's cube को कैसे सॉल्व किया जाता है। इस पजल से आसान पजल इस दुनिया में मौजूद नहीं है। जिन लोगों को three by three Rubik's cube solve करना आता है उन लोगों को तो टू बाई टू ऑलरेडी आता है, लेकिन जिन लोगों को three by three Rubik's cube solve नहीं करना आता और वो टू बाई टू सीखना चाहते हैं, उन्हीं के लिए ये वीडियो है। मैं कसम खाता हूं ये वीडियो देखने के बाद तुम लोग इसको सॉल्व कर लोगे। मैंने कुछ दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट डाला था एक, और उसमें पूछा था कुछ वीडियोस के आइडियाज दो। बहुत से लोगों ने कहा कि टू बाई टू की स्पीड क्यूबिंग सीरीज लाओ, और बहुत से लोगों ने कहा कि टू बाई टू सॉल्व करना सिखाओ। भाई पहली बात, मैं speed cubing series two by two पे नहीं बना सकता क्योंकि मैं खुद स्पीड क्यूबर नहीं हूँ। मेरी अपनी एवरेज फोर से फाइव सेकेंड्स है टू बाई टू पे, जो कि कहीं भी स्पीड क्यूबर मेरा नहीं ख्याल मैं टू बाई टू पे है, तो मैं भाई दिल से माजरत करता हूँ और मैं इस पे स्पीड क्यूबिंग सीरीज नहीं बना सकता, लेकिन मैं टू बाई टू को सॉल्व करना सिखा सकता हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने इसमें से कोई भी एक वाइट कॉर्नर पीस चूज कर लेना है। जैसे इसमें कोई वाइट नहीं है, इसमें येलो रेड ग्रीन है, इसमें कोई वाइट नहीं है, इसमें वाइट है, इसमें वाइट है, देखो वाइट वाइट ऑरेंज ग्रीन, और इस वाइट को नीचे कर देना। अच्छा, आगे जाने से पहले मैं तुम लोगों को एक छोटा सा मूव सिखाना चाहता हूं। इस लेयर को हम बोलते हैं राइट लेयर, और राइट को हम लिखते हैं आर, आर यानी राइट, are को ऊपर, ठीक है। इसको बोलते हैं यू यानी अप लेयर, इसको यू बोलते हैं। अब चार मूव्स हैं जो ऊपर भी लिखे आगे हैं। राइट को ऊपर यानी आर को ऊपर, you up को आगे, यू को उस तरफ, राइट को नीचे, राइट को नीचे की तरफ, यू को उस तरफ, यू को उस तरफ। ये चार मूव्स, are को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। अगर आप लोग ये चार मूव्स की प्रैक्टिस कर लेते हो बहुत ज्यादा, तो आप लोगों को टू बाय टू सॉल्व करना आ गया है, मुबारक हो। अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। हमारा सबसे पहला स्टेप था कि हमने एक वाइट कॉर्नर ढूंढना है और उसको बॉटम में कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसके साथ एक और वाइट कॉर्नर लगाना है, लेकिन ज़रूरी ये है कि यहाँ पे वो वाइट कॉर्नर लगाया जाए जिसके इधर ऑरेंज हो, यानी वाइट ऑरेंज वाइट ऑरेंज, यहाँ पे वाइट ऑरेंज ने आना है। या फिर हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं, यहाँ पे वाइट ग्रीन है तो यहाँ पे वाइट ग्रीन लगाना है, लेकिन अभी मैं इस तरफ लगाने वाला हूँ। इस वाइट को हम नीचे इधर नीचे कर देंगे और एक ऐसा वाइट का कॉर्नर ढूंढेंगे जिसमें वाइट और ऑरेंज दोनों कलर्स हों, क्योंकि ऑरेंज को मैच करना है। तो ये भी वाइट है, ये भी वाइट है, लेकिन इसमें ऑरेंज नहीं है, इसमें भी ऑरेंज नहीं है। ये वाइट वाइट ऑरेंज ब्लू, ये वाइट ऑरेंज, इस वाइट ऑरेंज ने इधर आना है। तो क्योंकि इसने इधर आना है तो जहां पे जाना है उसके ऊपर लेकर आएंगे। अगर इधर होता तो हम इधर कर लेते हैं, बिल्कुल उसके ऊपर। और यही चार मूव्स हम तब तक लगाते रहेंगे जब तक ये यहां आ ना जाए। तो हम एक दफा लगाएंगे R U R prime U prime, यही मूव्स हैं। वो नीचे आ तो गया, लेकिन अभी भी इस वाइट ने इधर आना है, ठीक है, इसने एक ट्विस्ट होना है। दोबारा लगाएंगे, नहीं, दो दफा में भी नहीं लगा, दोबारा लगाएंगे, तीसरी दफा में लग गया। देखो वाइट ऑरेंज वाइट ऑरेंज। अब मैं यहां पे वाइट ब्लू लगाना है, वाइट ब्लू लकीली उसके ऊपर ही है, वाइट ब्लू रेड, तो हम इसके ऊपर ही रखते हुए सेम एल्गोरिथम तब तक लगाते रहेंगे ये वाला जब तक यहाँ पे ये आ ना जाए। R U R prime U prime, दोबारा आ तो गया लेकिन ट्विस्ट होना है। R U R prime U prime नहीं आया, दोबारा R U R prime U prime आ गया, मुबारक हो, आ गया भाई। अब हमारा बिल्कुल लास्ट वाला कॉर्नर बचा, तीन लग गए, तो लास्ट एक वाइट का ढूंढेंगे, वाइट रेड, ऊपर वाली लेयर में कोई भी वाइट नहीं, इसका मतलब वो यहां फंस गया हुआ यार, ये क्या बकवास, यहां ही है, इसने ट्विस्ट होना है। सबसे पहले इसको बाहर निकालना पड़ेगा, तो हम एक दफा इसको बाहर कैसे निकालेंगे, एक दफा यही एल्गोरिथम लगाएंगे इसको यहां पे रख के राइट साइड पे। तो हमने ये एल्गोरिथम लगाया, वो ऑटोमेटिकली ऊपर आ गया। अब ये है वाइट रेड, वाइट रेड ने इधर जाना है, इसके ऊपर ही है, तो दोबारा यही एल्गोरिथम लगाएंगे, R U R prime U prime. अभी पहली बार में ही लग गया और हमारी पहली लेयर बन के तैयार। मैंने सोचा यहाँ पे तुम लोगों को एक और एग्जाम्पल सॉल्व दिखाई जाए, कोई एक वाइट का कॉर्नर हम चूज कर लेंगे। ये दो लगे हुए हैं लेकिन गलत लगे हुए हैं, तो हम इसको भी चूज कर सकते हैं। जैसे वाइट ग्रीन ना, वाइट ग्रीन ने इधर आना है, यहाँ पे आना है वाइट ग्रीन ने, तो ये खराब जो लगा हुआ है इसको हम एंड पे ठीक कर लेंगे। अभी वाइट ग्रीन ने इधर आना है, तो ये रहा वाइट ग्रीन, उसके बिल्कुल ऊपर लाएंगे, ऊपर ले आए, और अब तब तक ये एल्गोरिथम लगाते रहेंगे जब तक ये वाला पीस इधर आना जाए। R U R prime U prime एक दफ़ा लगाया, वो आ तो गया लेकिन अभी वाइट इस तरफ है, वाइट इसने ट्विस्ट होना है। दो दफ़ा लगाया, नहीं लगा, तीन दफ़ा लगाया, नहीं लगा, अभी भी वो यहाँ पे ट्विस्ट ही है। चौथी दफ़ा लगाया, अभी भी नहीं लगा, पांचवी दफ़ा लगाया, अब लग गया। दो तीन चार पाँच, हद पांच दफ़ा लगाना पड़ता है, पांच से ज़्यादा नहीं लगाना पड़ता। वाइट ग्रीन वाइट ग्रीन, अब इधर हमने लगाना वाइट ऑरेंज, तो हम ऊपर के चार कॉर्नर्स में वाइट ऑरेंज देखेंगे। इसमें वाइट रेड है, ऑरेंज नहीं है, इसका मतलब ये दो तो हमने लगा ली, इसका मतलब ये है वाइट ऑरेंज। अब इसको ऊपर कैसे लेकर आना है, इसको ऊपर लाने के लिए आप लोगों ने सबसे पहले इसको बॉटम राइट में लेकर आना है। कहाँ पे? बॉटम राइट में। ये बॉटम लेयर है और ये राइट है, और इस पीस को हमने बॉटम राइट में लाना है क्योंकि हमने इसको बाहर निकालना है। तो इसको राइट में ला के बॉटम में यही एल्गोरिथम लगाएंगे, R U R prime U prime. अब वो ऊपर आ गया और इस पीस ने क्योंकि इधर जाना है वाइट ऑरेंज ने, वाइट ऑरेंज ने, तो उसके ऊपर लेकर आएंगे, वाइट ऑरेंज उसके ऊपर आ गया। और अब यहाँ रह के तब तक वो एल्गोरिथम लगाते रहेंगे जब तक ये यहाँ पे इंसर्ट नहीं हो जाता। R U R prime U prime, R U R prime U prime, R U R prime U prime, तीन दफ़ा लगाया, अभी तक तो नहीं हुआ, एक दफ़ा और, और पांचवी दफ़ा, पांचवी दफ़ा में हो गया।
फाइनली हमारा वाइट ऑरेंज ये पूरी एक लेयर बनती आ रही है और आखिरी कॉर्नर रह गया, और आखिरी का मतलब आखिरी यही होगा फिर, क्योंकि वाइट का चार ही कॉर्नर होते हैं। अब इसने इधर जाना है तो उसके ऊपर ला के तब तक R U R prime U prime लगाते रहेंगे जब तक ये ठीक से लग ना जाए। लग गया फाइनली फाइनली फाइनली। पहली लेयर बनाने में जितने केसेस थे सारे तुम लोगों को समझा दिए हैं। अब दूसरी लेयर में हमने सबसे पहले यहां पे टॉप पर, टॉप पर सारा येलो करना है कुछ इस तरह। अब नीचे वाली लेयर तो सॉल्व है, टॉप पे सारा येलो कैसे लाना है मैं बताता हूं। तुम लोगों को दो तीन केसेस देखने को मिल सकते हैं कि पहली लेयर सॉल्व करने के बाद टॉप पे एक में भी येलो नहीं होगा, या फिर किसी एक के टॉप पे येलो होगा, या किसी दो के टॉप पे येलो होगा, या फिर चारों के टॉप पे भी येलो हो सकता है। चारों के टॉप पे येलो हो तो वो स्किप हो गया, ठीक है। अच्छा जी, अब हम एक एक करके ये सीखेंगे कि चारों के टॉप पे येलो कैसे लाना है। सबसे पहली सिचुएशन, जब दो के टॉप पे येलो हो और दो के टॉप पे येलो ना हो, तो जिसके टॉप पे येलो लाना है, जैसे मैं चाहता हूं इसके टॉप पे, इन दोनों के टॉप पे लाऊं, तो उसको बॉटम राइट में रखना है। बॉटम राइट में इस तरफ, ये दो के तो टॉप पे ऑलरेडी येलो है, इस पे अब हमने येलो लेकर आना है। इसको रखा नीचे राइट में और सेम एल्गोरिथम लगाया। चार दफा अगर येलो तुम लोगों की तरफ हो फ्रंट लेयर में, ये येलो भी फ्रंट लेयर में है तो चार दफा, और अगर येलो राइट पे हो तो दो दफा। अभी येलो फ्रंट पे है तो चार दफा ये एल्गोरिथम लगाना है। एक दफा, दो दफा, तीन दफा, चार दफा, येलो आ गया, येलो आ गया। अब यहां पे ये आखिरी बचा है, अब इस वाले को इधर लेकर आना है, यहां जाके एल्गोरिथम नहीं लगाना, यहां पे इसी जगह पे इसको लेकर आना है। अब देखो येलो इस तरफ है या इस तरफ, इस तरफ, यानी कि अब दो दफा लगाना है, एक दफा, दो दफा, और फाइनली जब तुम लोग, अ, रोटेट करोगे तो टॉप पे येलो आ गया होगा। अच्छा, अगर एक पे येलो हो और तीन पे ना हो तो सेम सिचुएशन, जिस पे, जिसके टॉप पे येलो लाना है उसको राइट बॉटम में रखेंगे, और अगर येलो राइट साइड पे हो तो दो दफा, एक दो। अब यहां पे दूसरा लेकर आएंगे, अब ये भी इस तरफ है तो दो दफा, अब यहां पे लास्ट वाला लेकर आएंगे ये वाला, तो ये भी येलो उस तरफ है तो दो दफा, एक दो, और हमारा टॉप पे येलो हो गया। अगर किसी के टॉप पे भी येलो ना हो तो किसी को भी यहां राइट बॉटम में रख लेंगे, क्योंकि किसी के भी टॉप पे येलो नहीं, और देखेंगे येलो इधर है या इधर, अभी इधर है तो दो दफा, एक दो। अब अगले वाले को इधर लेकर आएंगे क्योंकि ये सॉल्व हो गया, अब ये फ्रंट पे है तो चार दफा येलो फ्रंट पे है, एक दो तीन चार। अब अगले वाले पीस को, क्योंकि ये तो सॉल्व हो गया, इधर लेकर आएंगे तो येलो राइट पर है तो दो दफा, और अब लास्ट वाले को इधर ले आएंगे और अब येलो फ्रंट पर है तो चार दफा, एक दफा, दो, तीन, चार, और फाइनली हमारा येलो टॉप में आ गया। अच्छा, यहाँ पे ऐसी सिचुएशन देखने में आ सकती है कि तुम लोगों ने, जैसे मिसाल है, अब चारों के टॉप पे येलो लेकर आना है, तो मिसाल है तुम लोगों ने इसको चूज किया, इसको बॉटम राइट में रखा और देखा येलो राइट साइड पे है, तो दो दफा लगाया, एक दफा, दो दफा, वो सॉल्व हो गया। अब यहाँ पे इसको लेकर आए, ये फ्रंट पे है तो तुम लोगों को पता है चार दफा लगाना है, तो चार दफा लगाया, एक, दो, तीन, चार, वो भी सॉल्व हो गया। और अब इसको इधर लेकर आए और ये भी फ्रंट पे आखिरी है, तो इसका मतलब चार दफा लगाना है, तो एक, दो, तीन, चार दफा लगाया, वो तो सॉल्व हो गया, सबके येलो आ गए, लेकिन ये बिगड़ गया और तुम लोग डर गए और मरने वाले हो गए कि भाई ये क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। सबसे पहले रिलैक्स करो, दो दफा एल्गोरिथम सेम यही वाला लगाओ, दो दफा या चार दफा, पहले हम दो दफा लगा के देखेंगे, अगर सॉल्व हो गया तो हमें चार दफा लगाने की जरूरत नहीं। तो मैं सबसे पहले दो दफा सेम एल्गोरिथम लगाता हूँ, सॉल्व हो गया। हो सकता है कभी कभी ना हो, तो अगर ना हो तो दो दफा और लगा लेना। अब यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे ये हुआ है कि किसी बच्चे ने या तुम लोगों से ये कॉर्नर ट्विस्ट हो गया हुआ है, ये कॉर्नर ट्विस्ट तुम लोगों से कभी हो गया स्क्रैम्बल करते तो इसको आप ट्विस्ट कर लो। तुम लोग यहाँ से लूज कर सकते हो, अगर क्यूब बहुत टाइट हो, नहीं तो टूट जाएगा, लूज करके स्क्रू इसको ट्विस्ट करके दोबारा टाइट कर देना और अब तुम लोगों का क्यूब बिल्कुल ठीक है। अब हम बिल्कुल अपनी लास्ट स्टेज पे हैं, हमने अपनी व्हाइट लेयर को सॉल्व कर लिया हुआ है, देख सकते हो टॉप पे येलो कर लिया हुआ है। अब हमने बस ये साइड वाले पीसेस को सॉल्व करना है। यहाँ पे दो सिचुएशंस आ सकती हैं, या तो किसी कोई दो तुम लोगों को मैच कलर्स मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पे दो मिल गए हैं और बाकी कोई भी मैच नहीं कर रहा, या फिर तुम लोगों को कोई एक भी मैच कलर नहीं मिल रहा। पहले हम ये सिचुएशन देखेंगे जिसमें कोई एक भी मैच कलर नहीं है। यहाँ पे इस स्टेज पे तुम लोगों को एक छोटा सा एल्गोरिथम सीखना पड़ेगा। इसको एल्गोरिथम मैं नहीं मानूंगा, तुम लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ये मैंने क्योंकि एल्गोरिथम से निकाल दिया है, तुम लोग इसका स्क्रीनशॉट लो, मैं बताता हूँ ये सब क्या हो रहा है। पहले चार मूव्स वही हैं जो हम पहले अब तक लगाते आ रहे हैं, आर को ऊपर, यू को उधर, आर को नीचे, यू को पीछे। ये चार मूव्स तुम लोगों को पहले ही आते हैं और आगे एरो को तुम लोग फॉलो कर सकते हो, लेकिन यहां तुम लोग कहोगे कि आर और यू का तो पता है, एफ क्या है? एफ का मतलब है तुम लोगों की फ्रंट लेयर। अब यहां पे एफ का एरो इस तरह है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, और यहां पे एफ का एरो एंटी क्लॉकवाइज है, तो इस एरो का मतलब है फ्रंट लेयर को इस तरह घुमाना और इस एरो का मतलब है फ्रंट लेयर को इस तरह घुमाना, ठीक है। ये एल्गोरिथम नहीं है, फिर बता दूं, ये एल्गोरिथम था लेकिन मैंने इसको एल्गोरिथम की दुनिया से निकाल दिया, इसको एरोज में ले आया हूं, ठीक है। अब ये एल्गोरिथम तुम लोग देख सकते हो, सारा स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब क्योंकि कोई एक भी यहाँ पे दो कलर्स मैच नहीं कर रहे, तो हम किसी भी तरफ से होल्ड करके एक दफा ये एल्गोरिथम लगाएंगे। अभी ये फोकस में नहीं है, लेकिन तुम लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। पहले चार मूव तो वही है, आर को ऊपर, यू को उस तरफ, यू को उस तरफ, आर को नीचे, आर को नीचे यानी राइट लेयर को नीचे, यू को उस तरफ, यू को उस तरफ। अब दोबारा आर का एरो नीचे को है, आर का एरो नीचे। अब एफ, यहाँ पे मैंने तुम लोगों को बताया कि ये वाला जो एफ है इसको तुम लोगों ने क्लॉकवाइज घुमाना है, तो हम इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे इस तरह। अब आगे आ रहा है are to, यानी राइट की लेयर को दो दफ़ा घुमाना है, राइट की लेयर को दो दफ़ा घुमाएंगे। अब यह है यू को उस तरफ, अप वाली लेयर को उस तरफ। अब आर को नीचे, आर राइट को नीचे। अब यू को दोबारा उस तरफ, यू को उस तरफ। अब आर को ऊपर, आर को ऊपर करेंगे। अब यू का एरो उस तरफ है, यू को उस तरफ करेंगे। अब यहाँ पे आर का एरो नीचे को है तो आर को नीचे करेंगे। और लास्ट देख के ही पता लग जाएगा तुम लोगों को मूव को फ्रंट लेयर को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना, ये तो देख के ही तुम लोग समझ सकते हो। अब क्योंकि हमें, तुम लोग कहोगे कुछ भी नहीं हुआ यार, कुछ भी नहीं हुआ, हुआ है भाई। यहाँ पे कोई एक हमें कलर मैच मिल गया, देख सकते हो ये कलर हमें मैच मिल गया, यानी ये वाला केस जो दूसरा हमने दिखाया था। अब जो कलर दो मैच कर रहे हैं उसको लेफ्ट साइड पे रखना है, इस, इसको लेफ्ट साइड पे, ये राइट पे नहीं रखना, इसको लेफ्ट साइड पे रखना है। और दोबारा यही एल्गोरिथम लगाना है जो हमने अभी अभी सीखा है। और अब मैं इसको दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, मैं आहिस्ता आहिस्ता लगा दूंगा। R U R prime U prime, R को नीचे, एफ को क्लॉकवाइज, राइट लेयर को दो दफ़ा, यू को पीछे, आर को नीचे, यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, फ्रंट लेयर को एंटी क्लॉकवाइज। और मुबारक हो तुम लोगों का two by two solve. Two by two में जितने भी केसेस थे सारे एक्सप्लेन कर दिए। जल्दी से अच्छा सा कमेंट कर दो और गुड बाय यार, कुछ ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे। थ्री बाई थ्री सीखना है तो पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो यार। Good bye.